मिरर गेजिंग के बारे में कुछ पूछना था। त्राटक और वो भी दर्पण पर।
मिरर गेजिंग का मतलब है कि मिरर है, उसमें आप देख रहे हैं, यही है ना। अब यहाँ पर तीन चीज़ें हैं, एक आप हैं, एक मिरर है और एक थर्ड मिरर में जो आप हैं वो है, है ना, ठीक है। अब आप मिरर को तो देख नहीं रहे हैं, मिरर ऑब्जेक्ट को, है ना, आप देख रहे हैं मिरर में अपने आप को, ठीक है ना, जो आपका प्रतिबिंब है उसमें आप देख रहे हैं। तो ये दो बचा, थर्ड वाला एस्पेक्ट नहीं, मतलब मिरर ऑब्जेक्ट नहीं देख रहे हैं। अब इसमें आप जो मिरर में देख रहे हैं जिस व्यक्ति को, वो आप ही हैं, है ना। तो आप एक्चुअली अपने पर फोकस्ड हैं, ना कि मिरर में जो व्यक्ति है उस पर फोकस्ड हैं। उसके थ्रू जो मिरर में व्यक्ति खड़ा है उसके थ्रू आप अपने ऊपर फोकस है। तो जब भी आप कोई हरकत करते हो तो आपको मिरर में दिखता है, मिरर में जो व्यक्ति है, तो आपको ये पता चलता है कि मैं कर रहा हूँ। तो इससे मैं का बोध हो रहा है, आपके मैं का बोध हो रहा है ना इससे। तो अगर आप देखो तो ये जो त्राटक है या ये जो मिरर गेजिंग है, इससे आप सामने वाला जो आपका ही रूप है उससे आप अपने आप को आभास कर रहे हो। जैसे मान लो बाल झाड़ रहे हो मिरर में, तो बाल झाड़ रहे हो तो ये नहीं देखते कि वो झाड़ रहा है, आप खुद मूवमेंट करते हो और उसमें चेक करते हो कि ये सही है या नहीं। तो इसका मतलब आपका जो फोकस एरिया है वो सेल्फ है, सेल्फ को आप बेटर कर रहे हो और उसमें चेक कर रहे हो, यही है ना। तो सेल्फ प्रोमिनेंट है। ये जो मिरर गेजिंग है या ये जो त्राटक टाइप है, इसमें आपका सेल्फ ज्ञान बढ़ रहा है। एक जो दूसरा आपने इसी में क्वेश्चन किया था, कौन सा था?
हाँ, प्रतिबिंब वाला के, के थ्रू से खुद को देखना।
कि आप मान लो मिरर में जो प्रतिबिंब देख रहे हो जो आपका ही है, आप ये कह रहे हो कि वो प्रतिबिंब आपको देख रही है, राइट। तो इसका मतलब है कि आप अलग हो और वो जो प्रतिबिंब में खड़ा आदमी है वो भी अलग है, और थर्ड जो मिरर है वो तो अलग है ही है। तीन हो गया, त्रैत हो गया, त्रैत योगा। अब यहाँ पर दो योग है, मतलब द्वैत है, आप हैं और प्रतिबिंब में जो व्यक्ति है वो अलग है। लेकिन जो इसके पहले है कि प्रतिबिंब में जो व्यक्ति है वो आप ही हैं, वो अद्वैत है, इसके पहले वाला जो था। यहाँ पर जरा डिस्कस करते हैं कि जो प्रतिबिंब में खड़ा है, जो मिरर में प्रतिबिंब है, वो आपको देख रहा है। एक्चुअली वो आपको कैसे देखेगा? वो आप ही सोच रहे हैं, केवल आप ये सोच रहे हैं कि वो देख रहा है। प्रतिबिंब में सोचने की ताकत नहीं है, किसी भी ऑब्जेक्ट में सोचने की ताकत नहीं होती।
ये तो आप सोच रहे हो कि वो सोच रहा है ऐसा, डबल बर्डन। आप खुद में द्वैत हो, एक आप हो और एक आपने एक ऐसी ऑब्जेक्ट बनाया जो आप ही हो, प्रतिबिंब, उससे भी सोचवा रहे हो। तो आप दो काम कर रहे हो, एक तो बाहर का द्वैत तो है ही है, ये दूसरा द्वैत है कि आप अंदर में दो चीजें खड़ा कर लिए हो। आपने अंदर में ही दो व्यक्ति खड़ा कर लिया आपने, एक आप खुद और एक आपका ही प्रतिबिंब खड़ा कर लिया आपने। द्वैत हुआ कि नहीं? द्वैत जैसे जैसे बढ़ता है वैसे वैसे कंफ्यूजन बढ़ता है। ध्यान दो, क्योंकि आप ये सोच रहे हो कि वो प्रतिबिंब बोल रहा है, ये आपको विश्वास हो गया कि वो बोल रहा है, लेकिन एक्चुअली वो बोल नहीं रहा है। एक्चुअली आप ही इनडायरेक्टली बोलवा रहे हो उससे, बोल आप रहे हो। तो आप इसी को इग्नोरेंस कहते हैं, इसी को अज्ञानता कहते हैं। सेम अगर एग्जाम्पल दो तो हम भगवान कृष्ण की सपोज पूजा कर रहे हैं। अब भगवान कृष्ण से कुछ हम मांग रहे हैं, भगवान कृष्ण दे रहे हैं, आशीर्वाद दे रहे हैं कि तुम ठीक हो जाओगे बच्चा, तुम संपन्न हो जाओगे, ये है वो है। एक्चुअली करा रहे हो आप ही खुद। यहाँ पे डुअलिज्म है। जरा देखो, आपने भगवान कृष्ण की एक इमेज डेवलप किया और उससे आप कन्वर्सेशन चालू किए। अगर टेक्निकली देखो तो ये डुअलिज्म है। आउटसाइड में भगवान कृष्ण का चित्र ही रख लो, ये डुअलिज्म है। लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखो तो इंटरनली भी आप डुअलिज्म के शिकार हैं। क्यों? क्योंकि आपने एक चीज पैदा किया, उसको आपने ट्रुथ मान लिया और वो आपने मान लिया कि ये भगवान है, ये सर्वशक्तिमान है। उससे आपने आप ही ने बुलवाना शुरू किया, अपना क्वेश्चन किया, अपने को आपने दरिद्र मान लिया, वो जो इमेज डेवलप किया है उसको सर्वशक्तिमान मान लिया। क्लियर? उसको सर्वशक्तिमान माना, कर आप ही रहे, प्रोड्यूसर आप ही हो। अब आपने अपनी प्रॉब्लम शेयर किया और उधर से प्रॉब्लम का आंसर आ रहा है, सल्यूशन आ रहा है, जबकि आप ही दे रहे हो सल्यूशन इनडायरेक्टली। ये भक्ति में तो चल जाएगा, इससे आप एक लेवल पर अपग्रेड हो सकते हैं, लेकिन ये ज्ञान नहीं है। थॉट प्रोसेस का चक्र रुक नहीं सकता इससे, इससे और ज़्यादा चलेगा। मेडिटेशन कहता है कि थॉट प्रोसेस के चक्र को तोड़ दो। तो थॉट प्रोसेस के चक्र को तोड़ोगे कैसे जब तक नॉलेज नहीं आएगा? तो अचानक आपके पास ये नॉलेज आई कि हमने ही इसे डेवलप किया और हम ही आंसर भी दे रहे हैं, हम ही क्वेश्चन भी कर रहे हैं, हम ही दरिद्र बन रहे हैं, और उधर दूसरी साइड में अपने ही मूड को स्विंग करा के उधर करेक्टर बन जाते हैं हम भगवान वाला, और भगवान वाला करेक्टर बन के हम वहाँ से आशीर्वाद देने लगते हैं। जब देखो करेक्टर कैसे बदलता है। तो एक करेक्टर हमने बनाया कि हम दरिद्र हैं और एक दूसरा करेक्टर हमने बनाया कि हम बहुत भगवान हैं और हम सर्वशक्तिमान हैं। आपको पता नहीं चला ये करेक्टर बदलने में। नोट करो, ये बहुत बड़ी नॉलेज की सेंस है। इतना जब जान लोगे तो ऑटोमेटिकली थॉट्स जीरो हो जाएंगे, इमेज बिल्डिंग बंद हो जाएगी। इतना जानने पर।
वो इसलिए क्योंकि इतने प्रोसेस को जानना ही सबसे बड़ी नॉलेज है, सबसे बड़ी प्रैक्टिस है। इसके बाद और प्रैक्टिस क्या करोगे आप भाई? थॉट्स का चक्र रुक गया, मल्टीप्लिकेशन थॉट का रुक गया, क्योंकि आपको लगा कि कुछ भाई नहीं, मैं ही बिल्ड कर रहा था, मैं ही कर रहा था। अच्छा जरा देखो, अब ये कह सकते हो कि भाई इस स्टेट ऑफ माइंड तक हम अगर नहीं पहुँचे तो क्या करें? भक्ति योग में ही रहें तो क्या हो सकता है? डुअलिज्म तो वहाँ रह गई, वहाँ डुअलिज्म ख़त्म नहीं हो सकता, थॉट्स का चक्र ख़त्म नहीं हो सकता। बस एक ही चीज़ हो सकती है कि जब आप दरिद्र और कमज़ोर बनते हो, एक साइड एक करेक्टर आपका दरिद्र और कमज़ोर का है, तो एक दूसरी साइड जब करेक्टर बिल्डिंग करते हो आशीर्वाद या भगवान का, सर्वशक्तिमान का, तो एक्चुअली आप ही बनते हो, तो आपके अंदर कहीं ना कहीं वो सर्वशक्तिमान वाली पावर डेवलप है, राइट? तो इसका मतलब है कि मूड स्विंग के तो पूरे चांसेस हैं, क्योंकि दो करेक्टर डेवलप कर रहे हो। डुअलिज्म में दो करेक्टर है ना, तीन करेक्टर बना भी सकते हो, लेकिन तीन करेक्टर नहीं है, दो ही करेक्टर बनाए हो। पर जब आप बहुत कॉन्सेंट्रेट हो जाते हो सामने वाले पे ही, वो जो भगवान आपने प्रोड्यूस कर रखा है सर्वशक्तिमान वाला, आप उसी पे ज़्यादा फोकस करते हो, तो आपके अंदर वो ज़्यादा एनर्जी का फ्लो बढ़ने लगता है, क्योंकि आप उसी तरफ हो, आपको विश्वास है कि वही सब कुछ है, वही पावरफुल है। तो एक्चुअली इनडायरेक्टली तो आपकी ही पावर बढ़ रही है। तो पावर तो बढ़ रही है पर नॉलेज नहीं बढ़ रही। कंसंट्रेशन स्पैन बढ़ रहा है पर नॉलेज नहीं बढ़ रही। हो सकता है दस साल के बाद वो बढ़ जाए तो थॉट्स का चक्र टूट जाए, पर पावर बढ़ने पर जरूरी नहीं कि थॉट का चक्र रुक जाए, क्योंकि आपको जैसे जैसे उस पर विश्वास होता जाएगा एनर्जी बढ़ती जाएगी और आप उस पर फोकस करोगे, एनर्जी बढ़ाओगे, पर नॉलेज नहीं बढ़ रही है, क्योंकि नॉलेज हमेशा समझने से बढ़ती है। इसीलिए अपने जितने ज्ञान योगी थे मेडिटेशन करने के बजाय डिस्कशंस करते थे। डिस्कशन से ज़्यादा नॉलेज के बढ़ने के चांसेस होते हैं, इसीलिए सत्संग करते थे, कन्वर्सेशन करते थे गुरु वर्सेस। तो मिरर गेजिंग में अल्टीमेटली आप अपने मिरर में अपने ही प्रतिरूप से जब आप बात करवाते हो या उसको शक्तिशाली बना दिया या उसको कमज़ोर बना दिया, तो आप ही शक्तिशाली भी बन जाते हो, आप ही कमज़ोर बन जाते हो। तो डबल कन्वर्सेशन बंद कर दो। इस समय मैं आपसे बात कर रहा हूँ, सिंपल है, आप हमसे क्वेश्चन कर रहे हैं, हम आपको जवाब दे रहे हैं अपना एक्सपीरियंस। अब अगर यही चीज़ आपको हटा दूं, मैं अपने अंदर आपकी इमेज को लाऊं और आपसे क्वेश्चन जनरेट करवाऊं और मैं आंसर दूं, तो इसका मतलब है कि मैं ही अपनी इमेज जो आपकी बनाया था उस इमेज में मैं खुद घुस गया और खुद उससे बुलवा रहा हूँ, ये तो कर रहा हूँ ना टेक्निकली। और फिर मैं वापस आता हूँ, देखो ट्रैवलिंग इतनी जल्दी वापस आया और फिर मैं बन करके मैं आंसर कर रहा हूँ। इसीलिए जो इस तरीके के लोग होते हैं उनके मूड स्विंग्स सबसे ज़्यादा होते हैं। क्लियर? उनके मूड स्विंग्स, मूड फ्लक्चुएशन, अचानक पैनिक हो जाना, अचानक हाइपर हो जाना, ये सब सबसे ज़्यादा होते हैं। लेकिन जो आदमी करेक्टर ही नहीं बदल रहा है, मिरर देख रहा है, मिरर में वो अपने को ही देख रहा है, कहीं भी किसी से बात कर रहा है, वो बस सिंगल साइडेड है, वन है, तो फिर चेंज कहाँ होगा? वो अनचेंजेबल स्टेट पे तो है ही है ना, अपने में स्थिर है, वो जान रहा है कि वो क्या है, तो वो दूसरे पार्टी की इमेजिनेशन ही नहीं करेगा, है ना। तो इमेजिनेशन प्रोसेस का चक्र टूट गया, थॉट प्रोसेस का चक्र टूट गया, अब ये गेजिंग बंद। तो जो मिरर गेजिंग या इन सब चीज़ों में बेसिकली पर्पज़ यही था कि आप अपने ही प्रतिरूप को देखो और धीरे-धीरे नॉलेज बढ़ाओ। पर अब इसमें अगर नॉलेज नहीं बढ़ रही है और कुछ और दाएं बाएं हो रहा है तो गड़बड़ हो जाएगी, है ना। तो फिर डुअलिज्म के शिकार हो जाएंगे और हमारा विकास रुक जाएगा, स्टॉप हो जाएगा।